सतनाम तनवाह गुरू साहिब जी डंडवत बंधन अनकबार सरब कला समरथ डोलन ते राखो प्रभू नानक देकर हत यही आस पूरन करो तुम हमारी मिटै कष्ट गववन चुटै खेद पारी फते सत गुरू की जगत स्यों बुलाऊं सबन कव सबद वाहे वाहे द्रडाऊं करहूं खाल सा पंथ तीसर प्रविशा जगे सेंग जोदे तरे नील पेसा करहूं खाल सा पंथ तीसर प्रविशा जगे सेंग जोदे तरे नील पेसा मानतान बलहारी दरसारी कोट कोट बंधन नमसकारा बारं बार जाओ लखवारी पूरन पेत गुरुराम हमारा राजान राज सत्गुरु पानान पान सत्गुरु देवान देव उपमा महान सत्गुरु तांतन सत्गुरु सहबे कमाल बादशा दर्वे सोड़ी सुल्तान कलगी तरपिता शिरी गुरु गोवन से महराज सचे पाच्छा जी दे प्रेम दे विच जोड़ करके आउ सब तो पहना फते दा नारा बिलांद करिये अपनी सुर्तनू तन सत गुरु गुरु गोविन से महराई दे चरना दे विच टकॉंदे हुए प्रेम सहत उचारन करिये जी वाह गुरु जी का खालसा वाह गुरु जी की फते गुरु सुरूप गुरु खालसा सा संग जी अजाप सव संगता जी दे नाल सहबे कमाल तांतन सत गुरु गुरु गोवन से महराज सत गुरु सचे पाच्छा चोजी प्यारे सत गुरु फोजां वाले बाजां वाले तखतां वाले सत गुरु कलगी तरपिता जी दी मुबारक रसना तू उचार्न कीती हुई पावन पवितर बाणी श्री ब्रह्म कवज सहब जी दे उते विचार करन दे लई आप सब संगता दे सानमुख सजेया सो मैं बेनती करां के ए जो पावन पवितर बाणी है कलगी तरपाश्य जी ने अपनी मुबारक रसना तू उचार्न कीती है ते प्यार वाले उस सदियां तो ही गुरू खाल सा पंथ इस बाणी दा जाप करदा आया है ते करदा ही रवेगा पामेश रोमनी पंथ काली बुड़ा दाल पंजवा तक्त मिसल शहीदा तरनादल बाबा बकाला साहिब तरनादल हरियाँ वेला तरनादल बाबा भिदी चंद साहिब रंगरेटे गुरू के बेटे दमदमी टकसाल उदासिन संपरदाए निर्मले संपरदाए नामतारी संपरदाए ते फिर पामे साचखन शिरी हजूर साहिब जीदे विखे टानसाध गुरुगुबण से महरा सचे पाच्शा जीदिया अछूरी फोज‡ उवा इस बाणी दा जाप बड़े उच्छा नल कार दीया बड़े प्रेम नल कार दीया, बड़े चाह नल कार दीया ते सच है के इस बाणी नूँ पढ़ के अंदर शस्तना परती चाह जागदा अंदर कलगी तरपाश में जिदी बक्षश इस वरासत परती सर्ब लोः दी रचिया हमने सर्ब लोः के परती चाह जागदा चाहु पैदा उंदा गुरु के परती पावना जागदी है मैं बेनती करां कि इस बाणी बारे वक्षो वक्षरे विद्वाना दियां कोज के राहे ने कि मारकंडे रिशीनू ब्रह्मा ने दुर्गा दे बती नाम उचारन करके एक कवच भक्षियासी जड़ा मारकंडे पुरान दे विच दुर्गा कवच दर्ज भी है तन साथ गुरु गुरु गोवन से महरा सचे पाच्छा जिदी पावन पुवित्तर बाणी ते जदों आप दर्शन करांगे ते विच जिकर रहुंदा है के मिल कैसो देवन बढ़ाई करी कालका की एहो जग मात तै तो काटे वबड़ो पाप है देतन को मार राज दीनो तै सूरेस हूं को बड़ो जस लीनो जग तेरोई प्रताप है देत है असीस देज राज रेख बार बार तहां ही पड़ेओ है ब्रहम कौच हूं को जाप है ऐसे जस पूर रहे उचंड का को तीन लोक जैसे तार सागर मैं गंगा जी को आप है दे हवाले मिलनगे के उस्तत सब हूं करी अपारा ब्रहम कवच को जाप उचारा के ब्रहम कवच दा जाप उचारिया देंता दा ना सोनते दुर्गा दे बत्ती नाम लाय करके दुर्गा दी जैजा कार किती गई दुर्गा दी उस्तत किती गई उन दुर्गा कवच क्या गया ब्रह्मा ने ए कवच मारकंडे रिशी नु बक्षिया गये मारकंडे ने अगे अगे रिशीया नु बक्षिया और मारकंडे पुरान देवेचे दर्ज है एसे घर के पुलेखा पाया जान दा के पाये ते भ्रहमना दा आ गया पर मैं बेनती करां के जेडा कवच मारकंडे पुरान देविच लिखे है और जेडा कवच भ्रहम कवच गुरू के सेंग गुरू के खाल से पंथ देविच पर चल लेता है इदेविच अंतर है अंतर क्यो हुआ है क्यूंके टान साथ गुरू गुरू गौवन से महराज सचे पाध्षा जी कल्गी तर पाध्षा नू गुरू के खाल से पंथ्ने गुरू क्या सिंगा ने बेन् referral किती महराज इiversi को जेडा को एक देंतादा नास होने जे साथ ने आयजर होई तेता अन्गुरु कलगियां वाले प्रीतम मुस्करह के कैन लगे खाल साजी कवच तो अनुवी दे आंगे कवच तो अनुवी दे आंगे पर चार वेद नु रचन वाले ब्रह्मा दा कवच नहीं दे आंगे बलके ब्रह्मानु रचनवाले उस ब्रह्म प्रापार ब्रह्म अकाल पुरख दा कबच दे आंगे जिने ब्रह्मानु भी बनाया है उस परमातमा दे नामा दा कबच दे आंगे जेस परमातमा ने जेस अकाल पुरख ने कोट इंदर उपिंदर बनाये ब्रह्मा रुदर उपाए खपाए कोट इंदर उपिंदर बनाए ब्रह्मा रुदर उपाए खपाए जिनने लखाई ब्रह्मा बनाए ते लखाई बना करके फिर खपा दिते समेट दिते उस ब्रह्मा दे उस परमात्मा दे उस काल पुरख दे उस वाही गुरू दे नाम दा कवच दे आंगे ते सच है जेडा भी इस कवच दा जाप करेगा रण जीत लेह निरपीत रेह रेदसिद पावे अतरी के जेडा भी मरजी रण तता होए ओखे तो ओखा समा होए फिर भी ओधी जेत जरूर होएगी जेडा इस कवच दा जाप करेगा संसार दे सारे पै मुक्तो जानगे सारे डर दूरो जानगे संसार दे लोक रिदियां सिदियां पिछे पाज देने जेडा इस ब्रह्म कवच दा कलगी तरदी बाणी दा जाप करेगा संसार दियां रिदियां सिदियां उस सेंग दे पिछे पजण गिया मैं बेनती करां प्यार बाले ओ ए बाणी वेच बरकतां ते बोत ने बक्षेशां ते बोत ने पर कई वारना ब्रह्म कवच दा नाम सुन के अज शंका वादियां वलो संगतां दे मना वेच किते ना किते दुविदा पाई हाई जी बरह्मा दा नाम आगया आए जी ए ते हे बरह्मन अदा बरह्म कवच आगया मैं बेनती करां तानगुरु गोविन से महराज जी समुच्ची बानी किते भी किसे देवी देवते दी नहीं प्रातन समेदे वेच वेखो, असीते अलपाग जीवाँ, साध्डी ती इदनी बुद्धी नहीं, सानों ते संसार दे दो के अखर बोलने आजन तेसी अपने आपने आपनू अनांत समझन लगपेंने यहां बानी ते कठाख्ष करन लगपेंने यहां पर जिन्ना मापुर्खाने कमाईयां किती हाँ ओना कदे अगर भानी दा खंडन नहीं किता जिन्नानु अज गुरुबानी दे अखरान दा वी ज्यान ने ओ बानी दा खंडन कारदे पर जिन्ना मापुर्खाने बानी नु जीवन वेच कमाया उन्ना कदे खंडन ने किता पावे पुरातन समे दे वेच संत बाबा गुरुबचन सेंग जी खाल सा पिंडरावाले मापु प्यूलावालें जेड़े कौम दीखातर कौम दी अणकदी खातर अपने दी रिटाणदी कुरुबानि कर दे जना ने वी बचितर नाटक दी कथा है उन्हा ने कली कली गाल दा ग्यान हुंदा है जे कि ते इस बानी बारे कोई मात पेद हुंदा ते मापुर्ख जिकर जरूर कर दे क्योंके मापुर्खां तो वद साच बोलन दी ताकत कोई भी नी रख़दा सो उन्ना ने कदे भी इस बानी दा खंडन नई किता ते नाई प्यार वाले करना सखाया है ते दूसरा मैं बेनती करां के दास तो पहला भी दमदमी टक साल दे विद्यार थी बाबा ठाकुर सिंग जी पटे आले वाले उन्ना ने भी इस बानी दा प्रचार बहुत वडे के बराग भी उपजदा है उन्ना दे बोलना दे विच ऐसा रास है उन्ना ने भी कई बार दसम दी बानी दी कथा कारदेश पाठ दा जिकर किता है पर किते भी किसे भी कथा दे विच बाबा इंदर जी सेंग जी रखबे वाले ने इस बानी दा खंडन ने किता ग्यानी दूसरा मैं बेकरा कि श्रोमनी पंथ काली बुड़ा दल-पंजमा तखते ग्यार में जतेदार, शेंग सहेंग लुखिएnh呵 कला तारी जी बुड़ा दाल दे ग्यार में जतेदार मैं बेंटी करां भी कोई मामली शक्षियत नहीं हठी तपी जपी मापुर्ख जिनानू तान गुरु गोवन से महराज कलगी तरपाशा ने खोद दर्शन दिते ते प्यार वाले ओ जिना दा जापताप उद और शब्दा और ये बोल केवल मेरे नहीं ये बाबा गुरुबचन सेंग जी खाल साप पिंड रावाले आदी अपनी लिखत गुर्मुख परकाश दे विच गुर्मुख परकाश दे विच ए बोल ने के पिंड अखाडे संगत आई बुड़ा दाल पी आयो ताही साहिब सेंग जते दा शल भार वहीरा हथी जपी तप सिदक गंबीरा कि बुड़ा दाल दे जते दार स्यंख सैंग सेंग साह बाबा साब सेंग जी खला दारी जी जपी तपी मापुर्क दाल पांत दे नाल वहीर नाल उतारा हुए?" नामरस न चार कराया ते उत्थे खंडे बाटे दी पोल महापुर्खाने लई सो रहो विचार सेंग से बाबा साब सेंग जी कला तारी सेंग साब जथे दार बाबा चेत सेंग जी 96 कुरवडी महापुर्ख इस बाणी दा जापकसर करया कर दे कलगी तार दे प्रेम दे विज पेजिके ते दूसरा इस बाणी दी पोथी नूं हमेशा कमर कसे रखिया कर दे ऐसा सतकार हर पाल अंग संग रखना इस बाणी नूं ते मैं होन बाणी दे अर्थां पर थाया आप जी ना सांज पामा वेखो बाणी दे जो अर्थ अखर ने सब तो पहलना एक ओवंकार स्र वाह गुरुँ जी कि फते बानी दी अरंबता तो परनां वो सकाल पर्ख वाह गुरु परमातमा दी शक्ती दी उस्तत तो परनां मंगल किता और वेश्पष्ट कर दीता कि जस परमातमा दी शक्तियां दा जिकर करन लगें याclass दा कव चलिए ओ एक है कोई दो नहीं किते मा अंकार एक है सर्व व्यापक है सीरी वाह गुरू जी की फते सतकार जोग है अस्चर्ज स्रूम ते साच है साड़े अंदकार नू दूर करके परकाश कर दिन्दा है साड़े अंदरो हनेरा दूर कर दिन्दा है प्रमातमा उस सर्ब व्यापक एक अकाल पुर्ख वाहि गुरू दी हर जगा फते है जिस दी हर जगा ते फते है हर जगा ते जेत है हर जगाते रम्याविया है उस से प्रमातमा दी शक्तियां दे नामा दे एक अराम करने लगे हैं बचन लेखदेने आत ब्राह्म कवच लिखे दे पारात साही दसवी आत तो प्राव उंदै के होन होन ब्राह्म कवच लिखना अराम कर देया ब्राह्म की है क्योंके ब्राह्म शबद बारे भी बहुत ज़्यादा दूबिदा पाई जांदी है के जी ब्राह्म शबद आ गया वेखो तानु गुरु ग्रंस है महराज सचे पाच्षा दी बाणी नुझे प्रेम नल पड़ांगे न ते ओदे वेच बचन ओन गे ब्राह्म दीस है ब्राह्म सुनी है एक एक वखानी है आत्म पसारा करण हारा प्रभ बिना नहीं जानी है कि ऐ गुरु क्यों सिखो है जिन्ना वी पा सारा नजर आ रहे है जिन्नी वी काइनात नजर आ रही है कोल ब्रह्मांड ए सारा ब्राह्मी ते है ब्राह्मी नजर आ रहे है ते ब्राह्मी कन्ना देवे सुनाई दे रहे है प्राम तो बिना संसारक दे तखते थे होरकोज भी नहीं उस ब्राम दा कवच है ना के चार वेड़ा दे रचनहार बलके ब्रह्मा दे रचनहार पार ब्रह्म दा एक कवच है ते प्यारवाले जाप सहब दे भी बोलने के ब्रहमं तो रूप है हार एक जगा ते रम्या होया है ते मैं बेनती करां दूसरा शब्द है कवच क्योंके पहला ब्राम फिर कवच कवच शब्द वीतान गुरु ग्रंस है महराज जी दी बानी दे विच आप सब संकता दर्शन कार साकते बचन उन्दे ने राम कवच दास का सन्ना ँह दूत धुष्ट तीस पोहत ना है कि राम कवच वेखोंग जे कोई कवच कि जी थे ते राम दे कवच दि गाल लागी मिलावत होगी नहीं पर इते राम कवच तो पा आवै राम होया राम है प्रमातमा है अकाल पुरक है वाहिगुरु है उस प्रमात्मा दे नाम दा सानु कवच है पावो प्रमात्मा दा नाम साधी रखेया कारदा है उस प्रमात्मा दे नाम दे कवच नो सी अपने रू दे उते अपने मान दे उते अपने तान दे उते तार्न किता होया है सो इथे वी ओ सकाल पर खवाही गुरु परमात्मा पार ब्रह्म दे कवच नू लिखना अराम किता है पाच शही दस्मी पाच शही दस्मी तो पाव सहबे कमाल तन सात गुरु गुरु गोवन से महाराज सचे पाच शाजीदा ए उचारन किता है बचन कारदे ने खडग खंडा असी अरगर तरम राच ताग छतरी वेखो होन जेस्तरा ब्रह्मा ने देवी दे बती नाम उचारे ते कवच बनाया और देवी दी उस्तत किती ते प्यार वाले ओ तन गुरु गोवन से महाराज सचे पाच शाज ने इत्थे प्रमातमा दी शक्ती दे प्रमातमा दे बती नाम उचारे ते प्रमातमा दी उस्तत किती क्योंके ज्यानी ज्यान से होना दा एकतन है के गुरु के सेख दे तेने इष्ट अश्ट तो पाव हुन दे जिन्म सत्कार आ जावे जिदैंगे सीज चुकाया जावे वेखो कैन दे वे चते पामे तेन इश्च ने परे तिनना दा रूप है एको दा रूप है तेनने बोलन वेच तेनना आरे ने पर असल वे ची कोई ने पहला इश्च है अकाहलपुर खवय गुरु परमात्मा नेरंकर परमात्मा। दूसरा इष्ट है शास्तर शास्तर तो पाव तान साथ गुरु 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 गुरंस से महराज जी दी गुरु बानी दूसरा इश्ट है शास्तर तीसरा इश्ट है शास्तर क्योंके जी में गुरू के सिख गुरू की बाणी नू सतकार देंदे या इसे तरह शास्तरा नू भी सतकार देंदे या जिते शास्तर नामंग नमसकार तामंग जिते अस्तर पेयंग नमसकार तेयंग सो इते सातगुरु गुरु गोवन से महराज गुरु के खाल से इश्ट दीपाव शस्तर दी शक्ती दा बर्नन कर देने नाम उचारन कर देने ते मैं बेंटी करा के प्राणे समेच बहुत बड़ा प्राम पैचुके आसी लोग प्रमातमा तो टोटके अगां होर किसे दी उस्तत करना लाग पे पूजा करना लाग पे देते गुरु कलगियां वाले प्रीतम ने किरपा किती के सानु शास्तर दे शस्तर दे लड़ लाके एस खाया के प्रमातमा दी उस्तत की में करनी है शस्त्रा दी ताकत दे वेचवी ताकत किसे दूसरे दी नहीं बलके ताकत उस प्रमातमा दी या उस प्रमातमा दी उस्तत करेया कार सो शब्द ने खडग खंडा असी अरगर तरम राचता गशतरी वेखो सब तो पहला शब्द है खडग खडग दा पाव उन्दा खाल साजी जड़ा खंडन करे सो अकाल परखवाही गुरु परमातमा ने जित्थे वेमा परमा दा खंडन किता ओथे परमातमा दी शक्तिस रूप खडग ने वैरियां दा जालमा दा पापां दा खंडन किता क्योंके वेखो सातगुरु गुरु गोबिन से महराज ने गुरु के सिखा नो दो खडग बक्षी आने दो एक खडग गुरु की बानी रूपी खडग है जे में गुरु गरंस सहब जी दे विच बचा नूदा है गुरु ते ग्यान पाया आत खडग करा रहा के एक ते खडग ए गुरु की बानी दी गुरु की बानी दे ग्यान दी खडग है जेडा सिख नेत अपने हिर्दे दे विच तारन करके राखदा ते एक प्यार वाले ओ खडग है सरब लो दी जेडा गुरु का सिख अपने गात्रे तारन करके राखदा अपने कमर कसे सजा के राखदा दूसरा हाथ वे सरब लोदी खडग है जिमें शस्तर नामाडा देविच महराज ने बचने किते आस कृपान खंडो खडग सैफ तेग तरवार राच करो हमरी सदा कब चांतक करवार के एवी खडग एवी प्रमातमादी शक्ती है दूसरा शबद है खंडा खंडे तो पाव परमेशर दिमाया क्योंके चंडी दी वारदे वेच महराज ने सपश्ट किता के खंडा प्रितमै साज कै जिन सब सैसार उपाया ब्रह्मा विसन महेश साज कुदर तीदा खेल रचाय बनाया सेंद परबत मेदनी बिन थम्मा गगन रहाया सिर्जे दानों देवते तिन अंदर बाद रचाया कैन तो पाव खंडा पाव परमातमा ने अपनी आद्शक्ती सब तो पहनला माया दी रचना किती सो अकाल पर खवाह गुरू परमातमा ने किर्पा किती के खडग सुरूफ शक्ती नु सिर्जे आ परम सत्ता ने अपनी माया नु सिर्जे आ ते फिर संसार दी रचना किती वेखो एक कलगी तार पाशा जी दी बानी दी वड़ियाई है तानसात गुरू गुरू गोविन से महराज सचे पाशा जी दी बानी दे जदो प्रेम सहत दर्शन करोगे ते बार बर ए बचन मिलनगे के जित्थे भी महराज अपनी बानी दी अरंबता कर देया ते खंडे दा ते खडग दा पाव शस्तना दा जी कर करके प्रमातमा न जोड़ देया पामे बचित्तर नाटक दी बानी पड़ांगे सब तो पहनला बचन किते नमसकार स्री खडग को करों सो हेत चे तलाई सो इस से तरह जी में ब्राम कवच देवेच पहला शब्द खडग है प्यार वाले उस से तरह बचित्तर नाटक देवेच भी पहला खडग नु नमसकार किती है प्रमातमा दी शक्ति नु नमसकार किती है हुण खडग अटे खंडा ए बादशा दरवेशी वर्त साक देया ए तानगुरु गोवण से महराज सूर बीरा दे सूर बीर महाबली तपस्वी तानसाथ गुरु गोवण से महराज इन्ना शब्दां दी वर्तों कार साक देया हो और केडा माई का लाल करूगा एक कलगी तारपा शादी किरपा है तो तीसरा जड़ शब्द प्यारवाले ओ खडग खंडा असी अरगर असी दा जड़ा महान कोश्दे विच पाईकान सिंग नाबाने अर्थ लिखिया है कि आसवाला आसवाले तो पाव शस्तर तारी खडग तारी जिने शस्तर तार्म किते कै तप आवत है जो करो और अवर जञार जितो ग्रह को तो हित्याग कहा चितता में तो शतरी तो पाव शस्तर तारी शूर मा अरगर असी अरगर अरगर दा जड़ा शाब्द कर्थ है के वेरियां दा नाश करन वाला तरम राच तग शतरी तरम राच दा पावै तरम दी पर्मातमा ते शक्ति ताग शत्री तो पाव ताग लगरोकर्ण है । इतान गुरु गोविन से महराज ने इते प्रमातमा दी शक्ती दी उस्तत्किती शस्त्राँ दे नाम ले करके क्योंके शस्त्राणु साथ गुरु गोविन से महराज ने पीर कहके सतकारिया जाब सहब देवेच्वी बचन उन्दै के छत्रंग छत्री है के तु शस्तर तारियां दा भी शस्तर तारियां तेरे वरगा शस्तर तारी कोई नी हे प्रमातमा तेनु साधी नमस्कार है अगे बचने बेश्व पाल पुपाल पाच्छ पाल पाच्छ रान का चेतरी बेश्व पाल दा पाव है खाल साजी जगत पालक ते जगत पालक कोण है जगत नू पालन वाला कोण है ओ अकाल पर खवाई गुरू है जड़ा जगत नू पाल दा कोई होर नहीं अकाल उस्तत सहाब देवेच वी गुरू गोवन से महराज बचन कर देने बिश्व पाल जगत क्याल दीन द्याल बैरी साल सदा प्रत पाल जम जालते रहत है के ओकाल पर खवाई गुरू यह जड़ा विश्व पाल विश्व नू पृत्वी नू संसार नू पाल रहा है जगत दा काल है दीन द्याल है ओ प्रमातमा है गुरू गरंस से महराज जे दी बाणी दे विश्व बचन उंदेने के जगत पिता है सर्व प्राण को अदार के ओकाल पर खवाई गुरू प्रमातमा जगत दा पिता है कोल काइनात दा पिता है ते सारे दा अदार है प्रमातमा प्रमातमा यह जेस्तों कानकान रचिया गय है अकाल पुर्खवाहिग्रू दी ब्यंतता है अग्य बचने पू पाल पाच वेखो शबद है पू पाल पूदा मतलब उन्दा पूपत पाव के राजा साथ गुरू कहेंदे प्रमातमा एह जड़ी तेरी शक्ति शस्तना दे वेच वर्त दी है राजयानु भी पाल दी साच ह आये राजयान को शस्तरना ओनते राजपा कया मनी रहते कि fox शस्तना तो बिना कदे वी राज कया मनी रहते ते साथ दे रहे हैं तो कि ते तूं ऐसा विशाल हैं ऐसा विराड सरूप है कि उन्हा तो जित्ते वह राज-पाक खोवी रहे हैं. अग्ये शब्द है पाल पाच्ष पाल दा पाव एक खो मास भी है ते पाल दा अर्थ मूरक भी है ऐ प्रमातमा जो तेरी शक्ती शस्त्राशं देविच बर्ध दिया है मूरकां दा खातमा कर दिया है। प्रमातम् 2 शक्ती ओंगा खात्मा कार्दी एं विश्व पाल पाल पाच रांकाच अतरी तोपाव के राण दे वेच शस्तर तारी सूर में, तेरी शक्ती नाल महबत करनवाले सूर में, राण तत्ते दे वेच तेरी एस शक्ती नूँ, एस शस्तर नूँ, एस तेग नूँ, एस शम्शीर नूँ अपने लाकदे नाल बन देया, लाकदे नाल बन न तो पाव कमर कसे कार देया, वेखो तानगुरु गोवन से महराज जी दे गुरु कियां लाडलियां फोजां गुरु के ने आंग सेंग कमर कसे सजाओं दे शस्तराणु और जिन्ना दा कमर कसे आनल वास्ता कोई नी ओन आणु इस बानी दी समझ नहीं होने गुरू के नहांग सेंग गुरू के शस्तर तारी सूर में कमर कसे गुरू के सेंग ने सजाया है कमर कसे देविश शस्तर होन ते प्यार वाजे खुशी कलिया वाजे जरूर मिलीगी सो साथ गुरू केंदे के प्रमातमा अकाल परख वाय गुरू दी शक्ती नू शस्तर नू गुरू के सेंग वी और शस्तर तारी सूर में वी कमर कसे सजों देने सो इत्थों इसे दूंद है प्यारवाड़े हो के इदे विच उस्तत प्रमातमा दी शक्ती परम सत्ता दी आद शक्ती अकालपुरख वाईगरू दी उस्तत है किसे होर दी नहीं अग्गे बचने राजमंडा अत प्रचंडा इस्वरी करवार हैं राजमंडा तो पाव के राजयानू मान बक्षना प्रमातमा दी शक्ती है के राजयानू मान बक्षना प्रमातमा दी ताकत तो बिना राजयानू भी नी मान मिल साकदा यह परमातमा यह जड़ा नमानया नू मान बक्षदा है कोई दूसरा नहीं आत पर्चंडा तो पाव अकाल पर खवाएगुरू तेरी शक्ती वड़े प्रताप वाली है तेरे प्रतापनू कोई हाई माई चालनी साकदा मैं बेनती करां जिते प्रमातमा दी शक्ती दे प्रताप नूँ कोई माडा मोटा बंदा चाल नहीं साकदा साच है कलगीया वाले दी बीर असवाली बानी नूँ भी कोई माडा मोटा बंदा चाल नहीं साकदा ये ओई चलेगा जेडा साचमच गुरू के नाल महबत कारदा होएगा कलगी तारपाश्या नाल इश्क कारदा होएगा अत परचंडा बड़े परताप वाला है प्यारवाले वकाल उस्तदे वेच भी बचन अंदेने अखंड हरी, अपंड हरी, अदांड हरी, परचंड हरी हे प्रमातमा तु परचंड सरूप है पाव बड़े परताप वाला है इस वरी इथे प्रमातमा दी शक्ती दा वर्नन है के तू सारे संसार दी राणी है जे प्यार वाले वो प्रमातमा कोल ब्रह्मांडदा राजा है ते प्रमातमा दी शक्ती फिर सारे संसार दी राणी हुई ना जे प्रमातमा राजा है ते प्रमातमा दी ताकत प्रमातमा दी याद शक्ती राणी जिवें गुरुगरंस साब दे वेच बचनने के कवु हर समान नहीं राजा ए पूपत साब दिव सचार के प्यारवाड़े वाजिव चार बंदे बले बले करन लागजन की ते अंकार न करके बैजामी क्योंके असल दे वेच संसार दे तकते ते काइम रहन वाड़ा राजा बादिशा केवल खुदा आये कोई दुज्जा नहीं ते प्रमात्मा जे राजा है ते प्रमात्मा दी शक्ती राणी है इस वरी करवार है करवार तो पाव के तु तलवार सुरूप है पाव जड़ी शक्ती दा वर्नन कर रहे हैं ये तलवार सुरूप है शस्तर सुरूप है होनी थे सिद कार दिता कि थे किसे देवी दी उस्तत देवेच तलवार देवेच प्रमातमा दी ताकत वरती है प्रमातमा दी किर्पा वरती है प्रमातमा दी रहमत वरती है हे अकाल पर खवाई गुरु परमातमा तेरी शक्ती तलवार सुरूप है ते मैं बेंड़ती करां जिते है शबद आजावे न वो थे फिर कोई पुले खानी रहा जानदा क्योंके है शबद दी गुरुबानी वेच बरतो है है पी सच वी तू है ते तू सचा है जाप सहब दे वेच वी है शबद दी बरतो है जले है थले है जल वेच वी तू है थाल वेच वी तू है अकाल उस्तत दे वेच्वी है शबदी बर्तो वै तान गुरु गोवें से महराज सचे पाशा ब्रह्म कवच दी बानी दे वेच्वी है शबदी बर्तो कारदेने के तेरी शक्ती है पर किस रूप दे वेच्च है शस्तरा दे रूप वेच्च है तलवार दे रूप वेच्च ह सक्त ब्रह्मनी बैसनवी पवानी तू तरवार हैं सक्त तो पाव है दुर्गादा नाम सक्त मन्या गया है और ब्रह्मनी तो पाव है ब्रह्मा दी इस्तरी बैसनवी तो पाव है विश्नु दी इस्तरी ते प्यार वाले पवानी तो पाव के शिवजी दी इस्तरी पार बती त जरवार तो पहब है पगोती, क्योंके तरवार शबत जो पगोती धा वाचक है, सात्गुरु ने सपष्ट कार दिता, कल गी तरपाशा ने किते कुई देवी देवी होगी, ठीक है, पर साधी बानी देवेच किते देवी दी उस्तत नहीं, बल्कि उस पगोती दी, उस प्रमा प्रमात्मा दी उस्तत है जिदे चर्णा देवेचे सारियां देवियां नमस्कारा कर दियाने। प्रमात्मा देवेचे तेरी शर्णा देवेचे दुर्गा भी नमस्कारा कर रही है। प्रमात्मा देवेचे महराज ने बचन किते श्री तुम कारन तुम ही तुम बिदया को सार। तुम सब को पराज ही तुम ही लेहो उबार। के तुम ही यह जड़ा सार्यान बनोन वालें अग्गे बचन है। नेत ज्योती मुक्त दाएक तारा तार कृपान है। नेत ज्योती और इथे विस्पष्ट कारदे तब यो जोत सरूप है। प्रमात्मा दी शक्तरी प्रमात्मा दी ताकत प्रमात्मा दी शक्ती नेत ही रोज ही कान कान देवेच प्रकाश मान हो रही है। गुरुगरंस हैं महाराज जी दी बाणी देवेच भी दर्शन करांगे। असमान वेच भी प्रकाश कर रही हैं प्रकाश कर रही है। मुक्त दायक तो पाव मुक्ती देन वाड़ी है। ते हुण मैं बेनती करा ही मुक्ति कौन दे साकता है। जिऴ शुक्मनी सभ महाराज ने शब्द वरते कि आप मुक्त करें संसारioè। जिँधा खुद मुक्त वी मुक्ति दे साकता है। उससे मुक्त दायक खुदा देली महराज ने क्या दिता नेत जियोती मुक्त दायक के तेरी जोत जिते नेत ही कानकान देवेच प्रकाश मानू हो रही है साच है तेरी ए जोत तेरी ए शक्ती लखानू ही मुक्त कार रही है संसार दे बंदना तो मुक्त कार रही है जन मरन तो मुक्त कार रही है तारा तार कृपान है प्यार वालियो प्रमात्मा बार बार स्पष्ट किता कलगिया वाले ने प्रमात्मा तेरी शक्ती तिखी तार वाली तेहे गया तेरी शक्ती शस्तर सुरूप है शब्द हम्मी परणगे बार बार के ए सात्गुर गुरु गोविन से माराजी ने जड़े शस्तरा दे विच्चों भी प्रमातमा दी ताकत दे प्रमातमा दी शक्ती दे दर्शन कर देने अस किरपाण खंडो खडग तुपक तवर अरतीर सैब सरोही सैथी यह हमारा पीर काल तुही काली तुही तुही तेग अरतीर तुही नशानी जीत की आज तुही जगबीर ये प्रमातमा दे शक्ती दे दर्शन शस्त्रा विच्चों कलगियां वाड़ी कार साकते या कोई होर नहीं कार साकता तारा तार किरपान हैं तिखी तारवाडी तेग हैं करपान हैं ते है शबद मैं फिर भेंती करां जिमें जाप साथ दे विचाया अरूप है अनूप है प्यार वाड़े हो महराज ने फिर है शबद दिवर्तो की ती के तुँ हैं संसार दे तकते ते काइम हैं पावे कोई जि मंड का मंड का मिर्त का जगत जननी काल का गुनखान हैं। मंड का मिर्त का जगत जननी तो पाव हैं। कोन जगत जननी तो पाव हैं। साथ गुरु केंदे काल का परलो लियान वाली शक्ती भी परमातमा तेरी हैं। गुन खान हैं। गुन खान तो पाव तेरी शक्ती गुना दा खजाना है। जब जब जी सहाब दे वेच बचन आए ना। के साब गुन तेरे मैं ना ही कोई वेण गुन कीते पगतना हुए। सारी गुन ते रे ने उन अचे पंक्ती नुम घुतु कार दिता के घुन का घुन खान है तो गुना दा खजाना है। तेरी शक्ति गुना दा खजाना है। अग्गे सवत् ACT गुरू शब्द वर्त दैने अकाल जोटी नह कलंका महाबली तृतमान है। के हे अकाल पुरखवाई ग्रूप परमातमा जेडी तेरी जोत जेडी तेरी शक्ती वर्त रही है संसारते ओ अकाल सुरूप है अकाल जोती पाब अकाल सुरूप है अकाल मुरत है अजून है सै पंग है अकाल सुरूप है काल तो रहत है वेखो एक विद्वान दा कतन है के काल समेतों रहत जो रहत जनम अर काल काल करे जो काल को नमोसु पुर्ख काल के जड़क काल दा भी काल वे उस काल पुर्ख दी उस्तद किती है उस काल पुर्ख वाहि गुरू दी शक्तीनु सिजदा किता है काल समेतो रहत जो रहत जनम अर काल काल करे जो काल को नमो सुपुरक अकाल नेह कलंका पावो दी हसती नो कलंक कोई नी कला कला जीव संसार दा जान दाए कि संसार दे केवल इकोस दी जड़ी नह कलंक है कोन परमातमा है केवल परमातमा दी शक्ति है जिनों संसार दा कलंक कोई नों कोई कलंकत नहीं कर सकदा महा बली तरेतमान है महा बली तो पाव वड़े बालबाला है तरेतमान तो पाव तीरजवाड़ा है तनुरपान तरेतमान तरातर अनविकारस्तारी शबत हजारे जड़ा नितने मकारदे गुरू के से उदे वेच भी ये बचन पाड़ दे उनगे साथ गुरू केंदे प्रमातमा दी शक्ती जिते बड़े वाल वाली है बड़ी ताकत वाली है ओथे ही प्यार वाले तीरजवाली है तरेतमान हैं पाव मान का खलहान का रतपान का जगमान हैं हुण परमात्मा दी शक्ति दा शस्त्रा दा जो वर्नन किता है, साथगुरू कहन दे जेडा संसार है पव मान का, पाव संसार दे उते, पृथवी दे उते, इस पुह मंडल दे उते, सारे ही तेरी इस शस्त्रा दी शक्ती नू मान देने, सिजदा कर देने, पव मान का, खलहा लाँआधियं। ना दा खातमा कार देंदी है पव मान का खलहान का रतपान का जग मान है साच है तेरी ये शस्तरा दी शक्ती तेरी ये ताकत तेरी याद शक्ती जगत दा मान है परमातमा तेरी शक्ती उते सारे मान कार देया वेखो साच है के ताहीं अजवी देशां देशां देवेच दर्शन कीते जांदे कोई अपनियां मसाइलां वखोंदा कोई अपनियां तोपां वखोंदा कोई टैंक वखोंदा ते फिर परदर्शनी करके अपने शस्तना दी ताकत उते मान करदा साथ गुरू केंदे साच है तेरी शस्तना दी ताकत ते सारा जगत मान करदा है इत्थों था सीज कों तक प्यार் वाले ओ प्रमातमा दी रहमत दे कला दे टाकत दे बत ti नाम्मा दा कव्च महराज ने उचारन किता और अग्यठर, भचन किते ए इह कव्च ब्रहमा को बतीसा पड़ा है जो नेत चंथरी कैंदे एक कव्च पावे रख्या करनवाला ओ भ्रहमा दा प्रमातमादी शक्ति दा बती नामावाडा मंतर है ते जेड़ा विशत्री पाव शस्तर तारी सूर्माई नू पढ़ेगा क्योंके सात्गुरु गुरु गोविन से महराज ने खाल से नू शस्तर तारी बनाया है महराज केंदे नू लाब मिलूगा लाब की मिलूगा रण जीत लेह निरपीत रह रेदसिद पावाय तरी रण जेत लवेगा जंग जेत लवेगा वड़े तो वड़ा जंग होवे पामे सामने दस लाक फोईदा काठ होवे पर फेर भी सवा लाख देना लड़न दी ताकत आजावेगी चमकोर सहब दी गड़ी दाईती आज जान देयां जून 1934 दे कलू कारे दाईती आज जान देयां कैम दे रण जीत लेनिरपीत रह वड़े तो वड़ा रण तता होवे तावी जितन दी ताकत आजावेगी निरपीत रह संसार दे सारे पै मुक जानगे डार खतम हो जानगे प सिदियां पिछे रिदियां सिदियां पिछे संसार दे लोक पाजदे ने जेड़ा भी ब्रह्म कवच दा जाप करेगा संसार दियां रिदियां सिदियां उदे पिछे पजणगियां उदे चर्ण चुम्मनगियां गुरु गरंसे महाराज जिदी बानी दे बोलने नव निदी अठार हैं सिद्धी पिछे लगियां फिर हैं जो हर हिर्दै सदा वसाए एते सदा ही पिछे तुरियां फिर्दियां खाल से दे जड़ा हरीदा जाप करदा अगे बचने लह बेद पेद जो पड़ा बिप्र बैस्य तान सुक संपता प्यारे ओ जेडी भी पावना ना पड़ बीन एक पावना वहीन कैसे पाव हैं जग दीस को संसार दे हंकार दे विच गलकत हो है मूरक लोको पावना तो बीना बाणी पड़ के दात नहीं मिलनी बाणी ते कटाक्ष करी जाने हैं कि ते पावना ना पड़न दा जतन करिए जेड़ी भी पावना ना पड़ांगे बात मिलेगी बैस से तान सुक संपता जड़ा नमाना लोड बंद जड़ा पड़ेगा गरीब कोई पड़ेगा तान दी आसरा के ते उन्हों तान मेल जावेगा उदे कार विच तान ना आ जावेगा सोख अकंपता ते केंदे एब्रहम कवच पड़न वालयानू ओ सोख मिल लागा जीया जेडा गुरू दी किर्पादा सोंके फिर जलंख अपता आजीयीश्य सब्सक्रप और ते शुनी जांपतान विचों ते पड़न जिननाने तो पड़न जे मिद्या निकले पांगे तो.. निकलांगे नहीं ते सारी उमर शंक्यां वेची वेर्थ गवा के फानी संसार्तों अलविदा हो जावांगे सो प्रेमनाल पढ़न्दा जतन करिये महराज बचन कारदे ने तन ताम तन रोग सूधर पाय सुख अकंपता केंदे तन ताम तोपावकार ए जाप करनवाडेां दे कारवेच तन आवेगा सोखावेगा बक्षशा ओनगियां रेम ता ओनगियां तन रोग कोई भमार सजण किस दे रोग ठीक हो ए ने पामे कोई जिन्ना मर्जी तोड़न दा जतन करे प्यारयों पर जिन्ना ने बाणी पड़ी ते जिन्ना ते किर्पा यो किसे दे क्या हुन रुकन नहीं लगे सो तन ताम तन रोग सुधर पाए सोख कमपता केंदे सुधरानू लोड बंदानू भी सुख मिलूगा गुरू दी किर्पा दा सोख मिलूगा एह बोला हर गोविंद का सुणो खाल साबीर ते हुन मैं बेंटी करा वी कई वारना शंका करदे ने भी जे बाणी गुरू गोविंद से माराई दिया पिर छे में पाच्छा दा जिकर क्यों वेखवाज तानू गुरू अर्गोविंद साह महराज मीरी पीरी दे मालक बंदी छोड साथ गुरू गुरू अर्गोविंद साव जी दा प्रकाश पुरू है सो तानगुरु गोविंसे महराज दादा जी ने गुरु अर गोविंसा महराज छेमे पाच्छा ने पंज पेले पंज पीर छठम पीर बैठा गुर पारी हर जन काया पलट काय मूरत हर गोविंद सवारी तानगुरु गोविंसे महराज केंदे आया खालसा जी ए बीर जो देव सूर में हो जरा इस बचन नो गोर ना सुनो की केंदे छेमे पाच्छा साधे बड़े बड़े रे साथ गुरु ने बचन चेते कराए के साधे बड़े बड़े रे आने एक बचन किता जी की बचन किता क पकड़ हाथ शम्शीर के रन तते दे विच फते होवेगी जिदन हाथ दे विच तेग पकड़ोगे हाथ विच शम्शीर पकड़ोगे क्योंके पाई गुर्दास जी दा कतन है गुर्ध हर गोबिंद खश्टम अवतारे जिन पकड़ तेग बहुत दुष्ट पशारे के तन ग महाराज ने शस्तरतारी उन्याँ दा उकम सब तो पेला गुरु अरगोबिंसंवन ने दिता एस सेक और के गुरोगोज से महाराज कलगीत अरपाच्या ने अपने बढ़े बदे बडेरेयां दे बचन चेते ले क्राए कि खाल साजी गुरु अर्गोबिंसंव महाराज दा ह हुकम है कि जेड़ा भी सिख हाथ वे शस्तर पकड़ेगा शस्तर तारी होवेगा हाथ वे च्टेन फोट दी तेग पकड़ेगा साच यह उदे सारे कारज रास ओनगे जित्थे वी जावेगा फते ही होवेगी कोई उन्हों रोकनी सकेगा सब एक आज सवारे है जा तुद पा वंदा कोई एकणी सारे कारज रास ओनगे तो मैं बेंती करां कि गुरु गोबन से महराज दे बचना थे पैरा देए महराज दे बार बार बचने बिना शस्तरं केसं नरं पेड जाननों गह कान ताको किते ले सदानों कि शस्तर तो बिना थे बंदा पेड़ा बकरी बरगा शस्त्रा तो बेना केसा तो बेना पेडाबर की बकरी वरगावा इस करके एक काम करो की जब हमरे दर्शन को आवो बान सुचेत तान शस्तर सजावो जदों भी दर्शना लियाओ गुरू के दरबार देवे ते तान ते शस्तर सजागे ओ ते बेनती करा वे नियांग सिंगा ते शंके कारदे खाल साजी ये नियांग सिंगी या जिनाने हडे तक गुरू की विरासत गुरू की दस्तार दमाले नू सामबया गुरू के बक्षे शस्तरा नू सामबया गुरू के बाने नू सामबया ते सब थो बड़ी कल के गुरू कल गी तरपाशा दी दात कोड सवारी नूँ वी सांबे आवया सो अग्गे दोहरा है या बिद नाम उचार बिद पुना करियो परियोग पाठ सवालाख हवन कार जीत जंग तब हो के जेडा वी हाथ देवे शस्तर पकड़ के जां शस्तरां दा सरवलो दे शस्तरां दा आसन ला जिननू प्यार वाले हवन शब्द के देने उन्हों तूना भी के देने ते थी हास दे वेच ए बोलने के गुरु अर्गोवन सा महराज ने वी चार तूने स्थापत किते सन ते उदासीन महातमा आज भी तूने बाल देने ते प्राने महापुर्खा दा मनना एके जे बोता का मड़या हवे ते प्यार वाले हो तूना परगट करके तूने दे सानमुख बैठके शस्तना दा आसन ला करके इस बानी दा सवालक जाप किता जावे सारे कारजां वेची भते हुएगी हर जगा जेतो वेगी सारे कारजरा सोन गे ते वैसे महापुर्खा ने जेड़ा के बत्ती पाठ दा महातम दस्या के रोजाना बत्ती पाठ इस बानी दे किते हैं ओर दास बेनती पूरी हों दी ये जेड़ा वी गुरू का सिख गुरू अगे कारदा है सो कारदेवे शस्तना दा सरबलो दे शस्तना दा आस्तन लाके बानी पड़िये शंकेया तो बचिये क्योंके वेखो मैं बेनती करां भी कोई मातपेद होवे भी ना कोई शंका होवे ती बैठके प्रेम दे नल सुल जा लेना चाहिदा वा एक कोम दी एक होन दा समा वा कोम वक्रेवियां वेच बंडन दा समा नहीं ते बेनती है भी जे कोई शंका होवे ते बैठके सुल जा लेना चाहिदा बड़के खुले चैलेंज पंथ नू नहीं करने चाहिदे क्योंके पंथ गुरु गोवन से महराज दा सो मैं बेनती करां शंकियां तो बाच करके प्रेम स ऐसे जिन्ना ने बाणी पड़ी है ओ इस बाणी दे अनादनू जान देने ते एवी साच है के गुरु के पंथ नूवी किसे दे साटिफ केर दी लोड नहीं के बाणी कल गीतार दी है के नहीं क्योंके गुरु क्या सिखानू गुरु गोवन से महराज दे पूरन प्रोसा है सुवाव अंत दे वेच एक ब्रह्म कवच दा जाप करके आपां खीमा दे जाच को ये तानू गुरु गोवन से महराज सचे पाच्छा दे चरना वेच हाजरी लवाईए सारे आने प्रेम सहत पड़ना जी एक ओवंकार श्री वाह गुरु जी की फतहे आत ब्रह्म कवच लिख्यते पात साही दस्मी खडग खंडा असी अरगर तरम राच ताग छतरी बिश्व पाल पूपाल पाच पल पाच राण का छियतरी राजमंडा अत प्रचंडा ईश्वरी करवार हैं सकत ब्रह्मनी बैस नवी पवा नीतूं तरवार हैं नित जोती मुक्त दाइक तारा तार किरपान हैं चंड का मंड का मिर्त का जगत जननी काल का गुन खान हैं अकाल जोती नेह कलंका महाबली तृतमान हैं पवमान का खलहान का रतपान का जगमान हैं एह कवच ब्रह्मा को बती सा पड़े जो नित छतरी रण जीत लेह निर पीतर रेद सिद पावे अतरी लेह बेद पेद जो पड़े विप्र बैस तान सुक संपता तन ताम तान रोग सूदर पाए सुख या कंपता ए बोला हर गो बिंद का सुनो खाल सा बीर फते पाओ मैदान मैं पकड़ हात शमशीर दोहरा या बिद नाम उचार बेद पुना करेओ परियोग पाठ सवालक हवन कर जीत जांग तब होग राज करेगा खाल सा आकी रहे न कोई खुआर होए सब मिलेंगे बचे सरन जो होए होईया तमाम पुलना दिखियमा वाह गुर जी का खाल सा वाह गुर जी की फते